जय हिंद। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो आज हम बात करेंगे जो RPF का फॉर्म ऑनलाइन हो रहा है उसी के बारे में। लगभग छियालीस से अधिक इसका पोस्ट है कांस्टेबल और RPF का मिला करके, ठीक है। एसआई के अगर देखा तो 400 कुछ पोस्ट है और बाकी बचा जो भी है वो है कांस्टेबल के लिए, ठीक है। तो इसके हम नेक्स्ट आगे देखते हैं कि इस पर सिलेबस क्या है, उसमें एग्जाम कब तक कराएगा, उसके बाद से इसका फार्म कितना गिर सकता है, कंपटीशन कितना इसमें रहता है, ठीक है, सब कुछ हम बारे में इसके बात करेंगे। एग्जाम पैटर्न भी देख लेते हैं, ठीक है। तो हम चलिए क्यों करते हैं, क्यों कम करते हैं लोग, ठीक है। फार्म अप्लाई इसलिए कम करते हैं लोग क्योंकि इसमें इसका जो फिजिकल है, फिजिकल इसका आसान नहीं है। फिजिकल इसका आसान इसलिए नहीं है क्योंकि इसमें जो रनिंग होती है, रनिंग वही लड़का कर पाएगा जो आर्मी का रेसर हो, ठीक है। आर्मी का जो तैयारी करता है लड़का वही इसमें कांस्टेबल, खास करके कांस्टेबल का मैं बात कर रहा हूँ, कांस्टेबल वाला जो रनिंग है जिसका टाइमिंग मिलता है लड़कों के लिए पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड, पाँच मिनट पैंतालीस सेकेंड में आना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, ठीक है। क्योंकि जो खा, खास करके जो लड़के पढ़ने वाले हैं, जो ज़्यादा जिनका पढ़ाई में मन लगता है, उनका दौड़ में मन नहीं लगता है, ठीक है। तो इसका फिजिकल को थोड़ा टफ पड़ जाता है, ठीक है। तो इसका लॉन्ग जंप भी है, हाई जंप भी है, दौड़ भी टफ है, तीनों तीनों इसमें टॉफ़ी है, कोई आसान इसमें नहीं होने वाला है, ठीक है। तो इसलिए थोड़ा सा इसका कंपटीशन बाकी किसी फोर्स के मायने में, जैसे यूपी पुलिस देख लें, उसके मायने में इसका कंपटीशन थोड़ा सा कम हो जाता है, इसलिए, ठीक है। तो इसमें आप घबराएँ नहीं, जो भी आपको लगता है कि हम हमारा पढ़ाई अगर थोड़ा सा कमज़ोर है लेकिन फिजिकल ठीक है, तो फार्म डालना ना भूलें, ठीक है। फार्म उसका ज़रूर डालें, आपको फार्म डालना है, ठीक है। अगर मान लीजिए आप केवल इंटर किए हैं और आपका अठारह साल प्लस है तो आप RPF Constable का फार्म डाल सकते हैं। अगर मान लीजिए आप ग्रेजुएशन भी किए हैं और इक्कीस साल प्लस है तो आप उसका भी डाल सकते हैं, एसआई का भी, ठीक है। और उसके बाद तैयारी तो मान लीजिए कि वो अगर फिजिकल पहले से किसी का तैयार है तो उसको थोड़ा सा लेके आना है उसे रूटीन में, ठीक है, तो उसका तो हो जाएगा काम, ठीक है। पहले आप क्या करिए कि पहले आप टोटल फोकस करिएगा एग्जाम पे, क्योंकि इसका पहले एग्जाम होगा। और उसके बाद से हम आगे नेक्स्ट बात करते हैं इसके सिलेबस के बारे में। तो सिलेबस इसका आपको पता है कि पैंतीस मैथ पूछता है, पैंतीस रीजनिंग पूछता है और पचास पूछता है जीके जीएस करंट अफेयर्स सब कुछ मिला गए, ठीक है। तो मैथ का चैप्टर जो है आपको सबको पता है कि मैथ में जो है, मैथ में ज़्यादातर ज़्यादातर वो पूछता है अंकगणित, उसके बाद से थोड़ा सा उसका रोल हो जाता है क्षेत्रमिति का, ठीक है। और मुझे लगता है कि एक चैप्टर केवल आ जाता है बीजगणित से, ठीक है। यही तीनों का कॉम्बिनेशन होता है और इससे क्वेश्चन टोटल बनते हैं पैंतीस, ठीक है। और रीजनिंग का बात करें तो रीजनिंग तो आप तो देखे हैं, रीजनिंग के चैप्टर आप देख लेंगे, और नहीं आप देखेंगे तो पीडीएफ डाउनलोड करके देख लीजिए, चाहे नहीं तो हो सकता है कि नेक्स्ट वीडियो में मैं लाऊंगा और हर चैप्टर का उसमें बता दूंगा कि रीजनिंग में कौन कौन से चैप्टर से क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। तो जहाँ तक हमें उम्मीद है कि आप लोग देख लिए होंगे। और रीजनिंग में आप नॉन वर्बल और वर्बल दोनों से मिक्स करके आएगा रीजनिंग कितने, पैंतीस क्वेश्चन, ठीक है, पैंतीस क्वेश्चन पैंतीस नंबर के, ठीक है। और उसके बाद हम बात करते हैं जीके जीएस का, ठीक है। जीके जीएस में करंट अफेयर्स का ज़्यादा रोल होता है, साइंस का भी ज़्यादा रोल होता है, ठीक है। और उसके बाद इतिहास, भूगोल, पॉलिटी और लास्ट में आता है इकोनॉमी, ठीक है। ये इसी सब क्वेश्चन से मिलाकर के पचास क्वेश्चंस टोटल पूछे जाते हैं। लगभग मुझे लगता है कि साइंस से तीनों साइंस है जो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, तीनों साइंस से मिला करके लगभग बारह पंद्रह क्वेश्चन पूछ जाते हैं। करंट अफेयर से दस क्वेश्चन आ जाते हैं, सात आठ क्वेश्चन आ जाते हैं पॉलिटी से, सात आठ क्वेश्चन आ जाते हैं वहाँ से इतिहास से। इतिहास से दोनों इतिहास वर्ल्ड और इंडियन दोनों मिला करके आठ नौ क्वेश्चन बन जाते हैं। ऐसे करके भूगोल से भी चार पाँच क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। और दोनों अगर भूगोल जोड़ दिया जाए वर्ल्ड और इंडिया दोनों, तो इसको मिला करके हो जाते हैं छः सात क्वेश्चन, ठीक है। तो ऐसे सब जोड़ जोड़ के पचास क्वेश्चन वो पूछता है और पैंतीस क्वेश्चन मैथ में, पैंतीस क्वेश्चन रीजनिंग में, टोटल जोड़ देंगे तो हो जाएगा एक सौ बीस क्वेश्चन, एक सौ बीस अंकों का पूछा जाता है। इसमें टाइमिंग अगर देखेंगे तो टाइमिंग आपको मिलेगा एक सौ बीस मिनट, ठीक है, लगभग दो घंटा इसमें टाइम भी मिलता है, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट की exam कब होगा। exam का मेन तो पर्पज़ यही है कि exam कब होगा, क्योंकि सभी के दिमाग में यही चलता है कि हमारे को exam date जब तक नहीं पता रहेगा तब तक मेरा मन पढ़ाई में नहीं लगता है, वो सबका यही हाल है, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं कि आपका exam इतना श्योर है कि इसी साल के अंत तक आपका exam हो जाएगा। मुझे 25 में ये exam नहीं जाने वाला है, 2024 में इसका exam करा लिया जाएगा, या तो नवंबर मिड या नवंबर लास्ट या दिसंबर। कंफर्म है कि दिसंबर में इसका exam हो जाएगा। लेकिन ये भी आप मान लीजिए कि अगस्त सितंबर से पहले इसका exam नहीं होने वाला है, ठीक है। इतनी जल्दी इसका exam नहीं हो पाएगा, सितंबर से पहले इसका exam नहीं हो पाएगा। तो सितंबर के बाद दो महीने बचते हैं, नवंबर या दिसंबर, उसी दोनों महीने में से किसी महीने में आपका exam ले लिया जाएगा, ठीक है। तो आगे हम बात करते हैं कि फॉर्म कितना भर सकता है इसका, ठीक है। तो देखिए इसमें केवल फार्म भर देने से नहीं होगा, ये सबको पता है, क्योंकि इसका जो सिलेबस है वो भी आसान नहीं है पहली बार, ठीक है। और सबसे ज़्यादा टफ पड़ जाता है इसका फिजिकल, ठीक है। अगर मान लीजिए कोई अगर पढ़ा है, जो पढ़ने वाले ज़्यादा लड़का अगर ज़्यादा उसको पढ़ने में मन लगता है, अगर फार्म अप्लाई भी कर दिया तो फिजिकल में हंड्रेड परसेंट छटने वाला है, ठीक है, क्योंकि उसमें फिजिकल पे भी ध्यान देना पड़ेगा और पढ़ाई पे, दोनों पे, दोनों जिसका अच्छा होगा वही इसमें क्वालिफाई कर पाएगा, ठीक है। और ख़ास करके अगर किसी का फिजिकल अगर अच्छा है, बेहतर है, तो वो फार्म डालना ना भूले, क्योंकि हो सकता है कि वो दो चार छः महीने जो भी आपको उसको समय मिलेगा तैयारी करने के लिए, वो छः महीने में अपना पढ़ाई अच्छा खासा कंप्लीट कर लेगा। लेकिन जो फिजिकल का बात है, फिजिकल मुझे लगता है कि अगर किसी का कमज़ोर है, बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, उसके लिए बहुत ही महंगा पड़ने वाला है, ठीक है। तो आप क्या करें, अगर आपके फिजिकल सही है और हर टाइम पूरा करते हैं तो आप फार्म को अप्लाई करें, तैयारी करें, और सिलेबस आपको पता हो चुका है, पैंतीस रीजनिंग, पैंतीस मैथ और पचास जी के जी एस, ठीक है। और इतना आपको तैयार करना है, लगभग आपको नब्बे पंचानवे से ऊपर आपका क्वेश्चन चाहिए, आपका सिलेक्शन पक्का हो जाएगा और फिजिकल पे ध्यान देंगे तब का हो जाएगा। तो उसके बाद से लास्ट होता है मेडिकल, उसके बाद से वेरिफिकेशन, ठीक है। तो बाकी और कोई जानकारी आपको चाहिए तो आपको कमेंट कर सकते हैं। बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए एक और चीज़ मेरा छूट रहा हो बता दूँ आपको। जैसे इस पेपर में एक बटा तीन माइनस मार्किंग है, ये छूट रहा था उसको मैं बता दिया आपको, ठीक है। एक बटा तीन माइनस मार्किंग भी इसमें है, इस बात को आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। तो चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय।